Hello students, welcome to education hub, myself navjeet kaur. हम कर रहे हैं आज fraction के बारे में पढ़ रहे हैं और आज हम करेंगे क्लास 3rd की एक्सरसाइज 7.3 के बारे में। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है 7.3 एक्सरसाइज का, राइट 4 equivalent fraction. हमने क्या करना है, मान लीजिए हमें ये एक fraction दे रखी है 3/5। इस fraction के हमने क्या लिखने हैं, 4 equivalent fraction लिखने हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले हम इसे किससे multiply करेंगे, 2 से, क्योंकि अगर हम 1 से multiply करेंगे तो 3 वन ज़ा 3, 5 वन ज़ा 5 ही आएगा। तो हमारा फर्स्ट क्या बन जाएगा, 3 टू ज़ा 6, 5 टू ज़ा 10। अब इसकी हम नेक्स्ट fraction निकालेंगे। 3/5 को multiply किससे करना है, सेम डिजिट से हमने multiply ऊपर करना होता है और सेम डिजिट से ही हमने multiply नीचे करना होता है। 3 थ्री ज़ा 9 और 5 थ्री ज़ा 15। उसके बाद 3/5 को multiply करना हमने 4 से, 3 फोर ज़ा 12, 5 फोर ज़ा 20। उसके बाद 3/5 को हम किससे multiply करेंगे, 4 के बाद क्या आता है 5, तो हम इसे 5 के साथ multiply करेंगे तो 3 फाइव ज़ा 15 और 5 फाइव ज़ा क्या आएगा हमारा 25। तो हमारे पास कितने fraction आ गए, 1 2 3 एंड 4। हमें 4 equivalent fraction ही चाहिए थे। ये तो हो गया, हमें समझ आ गई कि हमें कैसे ये फ्रैक्शंस निकलेंगे। अब क्या है, अगर हमने इजी वे से देखना है, है क्या ये असल में table ही लिखा जा रहा है, 3 टू ज़ा 6, 5 टू ज़ा 10, 3 थ्री ज़ा 9, थ्री फाइव ज़ा, सॉरी, फाइव थ्री ज़ा 15। एक्चुअल में ये क्या है, हमने table ही लिखा है। मतलब क्या है कि अगर हम इसका सिंपल लिख दें, 3 टू ज़ा 6, 5 टू ज़ा 10, उससे नेक्स्ट में, नेक्स्ट में क्या बनेगी, 3 थ्री ज़ा 9, 5 थ्री ज़ा 15, उसके बाद 3 फोर ज़ा 12, 5 फोर ज़ा 20 और उसके बाद 3 फाइव ज़ा 15 और 5 फाइव ज़ा 25। तो हम इजी वे से इसको सीधा ऐसे भी कर सकते हैं, अगर आपने ऐसे करना है तो इस तरीके से भी कर सकते हैं लॉन्ग मेथड से, और अगर आप शॉर्ट मेथड से करना चाहते हो तो सीधा इसका हम table भी लिख सकते हैं। तो हमने table ही लिखा है, 3 टू ज़ा 6, 3 थ्री ज़ा 9, 3 फोर ज़ा 12, 3 फाइव ज़ा 15, और नीचे हमने क्या है 5 का table लिखा है, 5 टू ज़ा 10, 5 थ्री ज़ा 15, 5 फोर ज़ा 20 और 5 फाइव ज़ा 25। हमें यहाँ पर 4 equivalent fraction बोले गए थे, तो हमने 3 फाइव ज़ा तक जो हमने table लिख दिया, तो हमारे पास क्या आ गए, 4 equivalent fraction आ गए। एक सम और देखते हैं हम, ये तो हमारा फर्स्ट सम हो गया, ठीक है। नेक्स्ट सम हम देखते हैं क्या है हमारे पास, वन बाय फोर। इसके हमने equivalent fraction लिखने हैं, तो कैसे करेंगे शॉर्ट मेथड से? वन का table लिखेंगे फाइव तक, वन टू ज़ा टू, वन थ्री ज़ा थ्री, वन फोर ज़ा फोर और वन फाइव ज़ा फाइव। और नीचे का क्या है फोर, फोर का table लिखेंगे, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। ये क्या हम आगे आगे वन बाय फोर के फोर equivalent fraction जो है हमारे पास आगे। अब हम करते हैं नेक्स्ट सम। अब हम करेंगे सेकेंड सम। सेकेंड सम में हमें क्या दिया है, which pair of fractional numbers are equivalent, कि ये जो हमें फ्रैक्शंस दिए हुए हैं ये फ्रैक्शन जो है वो इक्विवेलेंट है या नहीं है, इसके बारे में हमने बताना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन फ्रैक्शंस को क्रॉस multiply करेंगे। तो क्रॉस multiply कैसे करेंगे, सिक्स बाय एट और सिक्सटीन बाय ट्वेल्व। सिक्स को multiply करना है हमने ट्वेल्व से और एट को multiply करना है हमने सिक्सटीन से। ऐसे हमने क्रॉस का साइन लिया। क्या करेंगे हम सबसे पहले क्रॉस multiply. तो क्रॉस multiply करेंगे तो सिक्स को हमने multiply किया ट्वेल्व से और इधर किससे multiply किया हमने, एट को multiply किया हमने सिक्सटीन से। तो सिक्स ट्वेल्व ज़ा क्या होता है हमारा सेवेंटी टू और एट सिक्सटीन ज़ा क्या होता है हमारा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट। तो क्या ये दोनों साइड सेम आया, इधर सेवेंटी टू आया है और इधर हमारा क्या है वन ट्वेंटी एट। तो क्या आएगा इसका आंसर, नो। क्या आएगा, नो, not equivalent, not equivalent, कि ये fraction जो है वो इक्विवेलेंट नहीं है। अभी हमारा सेकेंड सम है, इसे देखते हैं। तो इसे भी हम क्या करेंगे, सबसे पहले fraction को देखने के लिए क्रॉस multiply करेंगे, वन को ट्वेंटी सेवन से और थ्री को नाइन से। तो क्या लिखेंगे, वन multiply ट्वेंटी सेवन और थ्री multiply नाइन। तो वन ट्वेंटी सेवन से क्या होगा हमारा ट्वेंटी सेवन और थ्री नाइन से भी क्या होता है हमारा ट्वेंटी सेवन। तो इधर भी ट्वेंटी सेवन आया और इधर भी क्या है हमारा ट्वेंटी सेवन। It mean ये fraction जो है हमारी वो इक्विवेलेंट है। तो क्या लिखेंगे हम, यस इक्विवेलेंट।
कि ये fraction जो है वो हमारी इक्विवेलेंट है। दोनों में फ़र्क समझ में आ गया। सबसे पहले हमने क्या देखना है, दोनों की क्रॉस multiply करनी है। multiply करने के बाद जो आंसर आता है, अगर दोनों साइड सेम है तो वो fraction क्या होगी, इक्विवेलेंट होगी। अगर दोनों साइड जो सम का आंसर है वो सेम नहीं आ रहा तो इट मीन हमारी वो fraction क्या है, वो इक्विवेलेंट नहीं होगी। आई होप आपको ये एक्सरसाइज 7.3 अच्छे से समझ आ गई होगी और आपकी बुक में जितने भी सम दिए गए हैं इससे रिलेटेड आप आसानी से अब हल कर पाएंगे। Thank you.